हाय दोस्तों, Sai here back with another interesting problem. Problem सिर्फ प्रॉब्लम। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं रूट डिटेक्शन प्रॉब्लम के बारे में। जी दोस्तों, अब देखिए मैं जो अपने फ़ोन को ना विदाउट रूट के यूज़ कर रहा हूँ, मतलब मैं सिर्फ कस्टम रोम डाल के यूज़ कर रहा हूँ मेरे फ़ोन को, और यहाँ पर मैंने कोई मैजिस्क वगैरह फ्लैश नहीं किया है, लेकिन फिर भी ये ऐप्स है कुछ भोसड़ी वाले ऐप्स जो बोल रही है मेरा फ़ोन रूट है यार। मतलब अब क्या करूँ मैं, क्या अभी स्टॉक रोम डाल के बूट लोडर रीलॉक कर लूँ? अरे यार क्या करे, फिक्स करना है। Don't fear Sai here, आज हम इसको फिक्स करेंगे। लेकिन उससे पहले चैनल पे नया आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। यहाँ पर अपन को टेन के सब्सक्राइबर करना है, बिल्कुल कंचा बनाना है अपने चैनल को, बिल्कुल माल झकास माहौल बनाना है, ठीक है ना। फिर मैं आपको भजे खिलाऊंगा, ठीक है, लड्डू भी खिलाऊंगा।
अबे साले तभी।
यहाँ पर जो है मैं आपको दो मेथड बताने वाला हूँ। एक होगा विदाउट रूट यूजर्स के लिए, जो कि हमारे वीडियो का मेन मुद्दा है आज, और दूसरा मेथड जो है वो रूट यूजर्स के लिए, ठीक है। तो जैसे कि सबसे पहले हम नॉट रूट यूजर्स यानी जो रूट नहीं है उनके लिए बता देता हूँ। तो मेरा फ़ोन जो है अभी फिलहाल रूट नहीं है, तो पहला मेथड मैं आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पर एक बार मैं आपको चेक करवा देता हूँ, मेरा फ़ोन तो रूट नहीं है, आपको अभी देखा आपने। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं उन एप्लीकेशंस को ओपन करके दिखाता हूँ। ये है टाटा स्काई एप्लीकेशन, ठीक है। तो ये क्या बोल रहा है देखिए, your device is rooted. Then दूसरा Union Bank ऐप, ये भी रूटेड है बोल रहा है, लेकिन मेरा फ़ोन रूट नहीं है, रूट नहीं है। तो यहाँ पे दिक्कत क्या है देखिए, मैं कस्टम रोम यूज़ कर रहा हूँ, सेफ्टी नेट वगैरह सब कुछ पास है, डिवाइस सर्टिफाइड है, एंड्रॉइड ट्वेल्व का कस्टम रोम है। हर एक कस्टम रोम में यही दिक्कत आ रही है, सिर्फ इसमें ही नहीं, ठीक है। तो इसके लिए करना क्या होगा, सबसे पहले फाइल मैनेजर खोलना है आपको। देन यहाँ पर आपको T W R P folder ढूंढना है, ठीक है। तो ये रही T W R P folder. मैं अपने फ़ोन में जो है T W R P custom recovery use कर रहा हूँ। तो यहाँ पे एक फोल्डर बना है टी डब्ल्यू आर पी, कुछ भी बैकअप लेते हैं तो फोल्डर बनता ही है। तो इस फोल्डर का रीनेम कर लेना है आपको। क्या करना है, रीनेम करना है। टी डब्ल्यू आर पी हटा दो और कुछ भी रैंडम नाम लिख दो, याद रखें रीनेम करना है। देन उसके बाद ये आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। कैसी हो जाएगी देखते हैं। उससे पहले आपको जो जो ऐप्स मतलब रूट डिटेक्ट कर रहे हैं उनका डेटा क्लियर कर लेना है। तो ये मैं दोनों का भी कर ले रहा हूँ क्लियर। ओके, दोनों ऐप्स का क्लियर डेटा कर दिया, क्लोज कर दिया। देन अब हम इसको ओपन करके देखते हैं और देखते हैं क्या होता है। तो भैया मान गए यहाँ पर, देखिए भैया मान गए यहाँ पर, ये वाले ऐप वाले भैया मान गए। तो ये जो टाटा स्काई वाला ऐप है ये तो कम्प्लीटली वर्क कर रहा है, अब रूट डिटेक्ट नहीं किया। देन Union Bank, इसका भी देख लेते हैं, तो ये भी ओके, ये भी वर्क कर रहा है। चलो प्रॉब्लम फिक्स हो चुकी है, बहुत ही सिंपल था प्रॉब्लम को फिक्स करना, ठीक है। यहाँ पर ये प्रॉब्लम फिक्स हो चुकी है, फ़ोन अभी भी मेरा रूट नहीं है, ध्यान से देखो वरना बोलोगे उल्लू बना रहा हूँ ऐसा वैसा, ठीक है। तो ये पहला मेथड कंप्लीट हुआ। अभी सेकंड मेथड जो रूट कर रखे अपने डिवाइस को उन लोगों के लिए, ठीक है। तो उसमें क्या हो रहा है, उसमें भी सेम प्रॉब्लम आ रहा है, जैसे कि आप देख पा रहे हो रूटेड है डिवाइस अभी, हाँ मैंने रूट कर दिया अभी। और अभी चेक करते हैं वो ऐप्स को, ठीक है। तो यहाँ पे देख पा रहे हो मैजिस्क इंस्टॉल है 23 वाला, ठीक है। तो यहाँ पर ऐप को ओपन करता हूँ तो यहाँ पर जो है रूट डिटेक्ट हो जाएगा, क्योंकि रूट है ना। ओके, रूट डिटेक्ट हो रहा है। तो आपको इसमें क्या करना पड़ेगा, वो फाइल मैनेजर में टी डब्ल्यू आर पी तो और मतलब आपको करना ही है वो रीनेम, पर यहाँ पे आपको जो है मैजिस्क ओपन करना है, मैजिस्क हाइड में जाना है और यहाँ पर उन ऐप्स को हाइड कर लेना है, ठीक है। तो वो कहाँ गई नीचे देख, जाके देखते हैं। तो मैजिस्क में गए, ये देखिए Tata Sky ऐप, ये सेकेंड टॉगल भी इनेबल कर दिया, देन ये Union Bank, इसके भी टॉगल इनेबल कर दिया। ओके, यहाँ पर अभी ये डिटेक्ट नहीं होंगे, बिल्कुल प्रॉपरली वर्क करेंगे। अगर कर रहे हैं डिटेक्ट तो एक बार उसका क्लियर डेटा कर देना। तो देखिए बिल्कुल बिंदास वर्क कर रहा है, अभी डिटेक्ट नहीं हो रहा है। रूटेड डिवाइस में भी डिटेक्ट नहीं हुआ, विदाउट रूट में भी डिटेक्ट नहीं हुआ। तो ये था हमारा सोल्यूशन, ठीक है। अब ये जो मेथड है लगभग लगभग सभी ऐप्स में वर्क करेगा, ठीक है, लेकिन मैं गारंटी नहीं लूंगा कि पूरे के पूरे ऐप्स में ये परफेक्टली 100% वर्क करेगा, क्योंकि हर एक ऐप अपनी अपनी मनमानी करता है, ठीक है। और हाँ, क्रोम से ऐप्स को उठा के मत लाना भाई, उसमें तो वर्क नहीं करेगा, पक्का ही बोल दे रहा हूँ, वहाँ तो रूट डिटेक्ट होनी ही है। समझ रहे हो ना आप, मैं वो ऐप्स की बात कर रहा हूँ, वो, वो वाली ऐप्स की। और हाँ, एक बात अपने दिमाग में घुसेड़ लो भाई, क्रोम से साइड लोड ऐप्स करना बहुत खतरनाक है। यहाँ पर आपकी मार ली जाएंगी और आवाज़ भी नहीं आएंगी भाई, पहले ही बोल दे रहा हूँ। कौन सा मलिशियस कोड डाल के उस एप्लीकेशन में दिया जाएगा वो कह नहीं सकते यार, तो प्लीज़ समझा करो। तो आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो में मिलते हैं। वीडियो को एक लाइक कर देना। बाय।